अवैध खनन मामले में गिरफ्तार सी एम के विधायक प्रतिनिधि pankaj mishra की जमानत याचिका को कोर्ट ने खारिज कर दिया। इससे साफ हो गया है कि अभी भी pankaj mishra जेल में ही रहेंगे। बता दें कि बाईस नवंबर को ईडी के विशेष अदालत में उनके जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। ईडी के विशेष न्यायाधीश पी के शर्मा की अदालत ने दोनों पक्षों की बात सुनने के बाद अपना आदेश सुरक्षित रख लिया। अदालत इस मामले में अपना आदेश छब्बीस नवंबर को सुनाने की बात कही थी। ईडी ने उन्नीस जुलाई को pankaj mishra को गिरफ्तार किया था। उससे रिमांड पर लेकर पूछताछ शुरू की गई थी। इसी बीच pankaj mishra की तबीयत बिगड़ी और तब से ही वे रिम्स के पेइंग वार्ड में इलाजरत हैं। बाईस नवंबर को हुई सुनवाई के दौरान ईडी के विशेष लोक अभियोजक आतिश कुमार ने कहा कि उस क्षेत्र में अवैध खनन में दबदबा है। इतना ही नहीं, इन्हीं की शह पर कई और लोग अवैध खनन में मदद कर रहे थे। अवैध खनन के माध्यम से जो आमदनी प्राप्त हो रही थी, उसका मनी लॉन्ड्रिंग किया जा रहा था। अगर pankaj mishra को जमानत मिलती है तो यह कई साक्ष्य व गवाहों को प्रभावित कर सकते हैं। यह भी कहा गया कि मामले में चार्जशीट दाखिल हो चुकी है, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग करने के पुख्ता सबूत है। इसको देखते हुए उनकी जमानत याचिका को खारिज की जाए। वहीं याचिकाकर्ता की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरीय वकील मुरारी तिवारी ने पक्ष रखा। कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में वह निर्दोष है। उनके खिलाफ ईडी ने ऐसा कोई ठोस साक्ष्य नहीं जुटा पाई है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।